दुनिया की सबसे अच्छी किताब हम स्वयं हैं। अगर खुद को समझ लीजिए तो सभी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। जी हाँ स्टूडेंट्स, तो SSC CHSL की तैयारी के लिए special math session, advance math का सेशन लेकर आया हूँ। हाँ स्टूडेंट्स, ज़रूर ये है कि यूट्यूब के इस एल्गोरिदम में मैं एक नया टीचर ज़रूर हूँ, लेकिन इतना तो ज़रूर विश्वास है कि कुछ दे सकता हूँ आप लोगों को। और अगर मेरी वीडियो, अगर मेरी क्लासेस और सॉल्यूशन की तरीका जो है, अगर आप उसे देखोगे तो ज़रूर है कुछ तो फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। तो आइए, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vidya Vihar competition classes में। मैं हूं विजय सर। तो आज आप लोगों के लिए एडवांस मैथ के कुछ इंपॉर्टेंट हिसाब के साथ आया हूं SSC CHSL के स्टूडेंट्स के लिए। तो आइए स्टूडेंट, शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन का। तो सबसे पहला मैथ आपके स्क्रीन पर इस समय जो आ गया है, एक चतुर्भुज ABCD एक वृत्त के अंदर है जिसका केंद्र O है। यदि कोण BOC बराबर 92 डिग्री और कोण ADC बराबर 112 डिग्री, तो कोण ABO किसके समान होगा? आइए स्टूडेंट, सबसे पहले हम लोग यहाँ पर इसकी एक डायग्राम हम लोग सबसे पहले बना लेते हैं। तो आपने यहाँ पर देखा, तो स्टूडेंट यहाँ पर जो है सबसे पहले एक चतुर्भुज ABCD एक वृत्त के अंदर है। तो यहाँ पर हमने एक वृत्त ले लिया और इस वृत्त के अंदर आपके एक चतुर्भुज हम इस प्रकार से यहाँ पर बना लेते हैं। अब यहाँ पर आपके लिए दिया हुआ है कि केंद्र जो है वो वृत्त का है O, तो यहाँ पर आपके केंद्र O हो जाते हैं। और इसके बाद कोण BOC 92 degree, तो सबसे पहले यहाँ इस चतुर्भुज का नाम हमने ABCD रख दिया। और इसके बाद आपके BOC यानी ये जो आपके हैं BOC, ये आपके 92 डिग्री ये दी हुई है और ADC 112 degree है। तो ADC कहाँ पर है स्टूडेंट्स? ADC ये जो है ये आपके हैं 112 डिग्री। अब आपको यहाँ पर ABO ये जो कोण है ये आपको फाइंड करनी होगी। तो स्टूडेंट्स आइए सीधे तरीके पर सबसे पहले हम लोग यहाँ जानते हैं कि जब भी आपके चक्रीय चतुर्भुज होते हैं तो चक्रीय चतुर्भुज के आमने सामने के कोण मिलकर 180 डिग्री होते हैं, यानी सम्मुख कोणों का योगफल 180 डिग्री होते हैं। तो आप यहाँ से कोण ABC तो फाइंड कर ही लोगे, यानी ABC जो होगा वो 180 में से 112 डिग्री हम माइनस कर लेंगे, यानी 180 माइनस 112। तो यहाँ से अगर आप देखोगे तो आपके हो जाएंगे 68 डिग्री। अब यहाँ से 68 डिग्री आपके हो गए ABC, पर आपको फाइंड करनी है ABO, यानी सिर्फ ये वाली कोण, ये यहाँ तक। तो यहाँ से आपको करना क्या है स्टूडेंट्स, जब आप देख रहे हो कि यहाँ BOC, चूंकि ये भी वृत्त की त्रिज्या है और ये भी वृत्त की त्रिज्या है, OB और OC वृत्त की त्रिज्या है, तो OB और OC दोनों बराबर हो जाएंगे क्योंकि दोनों वृत्त की त्रिज्या है। और जब वृत्त की त्रिज्या होगी तो दोनों बराबर होंगे, तो जब भी बराबर होंगे तो दोनों के सम्मुख कोण भी बराबर होंगे। तो यहाँ से आपके ये कोण और ये कोण बराबर हो जाएंगे, तो त्रिभुज के तीनों कोणों का <coughs> जो योग होता है वो 180 डिग्री होता है। यहाँ एक कोण आपके 92 डिग्री है, तो यहाँ से आपके जो ये दोनों कोण हो जाएंगे वो आपके हो जाएंगे कोण OBC की मैं बात करूँ, कोण OBC, तो आपके यहाँ पर 88 डिग्री बाई 2, यानी कि आपके हो जाएंगे यहाँ पर 44 डिग्री। समझ में आई बात? क्योंकि यहाँ पर जो B और C ये आपके मिलकर 88 डिग्री हो जाएंगे, क्योंकि O कोण 92 डिग्री अकेले है। तो इसलिए अब अगर आपको OBC मालूम हो गई तो यहाँ से आपके ABO की जो वैल्यू हो जाएगी वो आपके हो जाएंगे 68 माइनस 44। तो यहाँ से आपके कोण ABO find करनी है, तो ABO बराबर आपके हो जाएंगे 68 माइनस 44 इक्वल टू हो जाएंगे 24 डिग्री। ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब, 24 डिग्री इसकी वैल्यू हो जाएगी। तो आई बात समझ में स्टूडेंट्स। तो इस तरह से चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अब यहाँ पर जो अगला सवाल है स्टूडेंट्स, त्रिभुज ABC में कोण ABC 90 degree है और BD लंब AC है, परपेंडिकुलर है। यदि AD बराबर 4 सेमी और CD बराबर 5 सेमी तो BD किसके समान होगा? तो आइए स्टूडेंट्स, यहाँ पर हम लोग सबसे पहले इस सवाल को, सबसे पहले इसका जो एक डायग्राम हम लोग तैयार कर लेते हैं, थोड़ा जगह बना ले। आइए अब देखते हैं यहाँ पर स्टूडेंट्स की जो त्रिभुज ABC है, सबसे पहले हम लोग एक त्रिभुज बना लेते हैं, बनानी होगी। तो ये इसने नाम हमने यहाँ पर ले लिया ABC। तो ये जो आपके यहाँ पर ABC कोण है ये आपके है 90 डिग्री, और इसके बाद आपके BD लंब AC पर है, यानी कि अगर यहाँ से देखा जाए तो इस B से ये जो है B से आपके BD, ये BD आपके लंब हो जाते हैं AC पर, ये आपके यहाँ से 90 डिग्री हो गए लंब।
और यहाँ से आपके जो AD बराबर है 4 सेमी है और आपके CD बराबर 5 सेमी है। तो आपको यहाँ पर BD किसके समान होगा, BD find करना है। तो जब भी ऐसा कंडीशन होता है स्टूडेंट्स, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप किसी समकोण त्रिभुज में, क्योंकि यहाँ पर ये तो समकोण त्रिभुज था इस तरह से, और आपने यहाँ से जब लंब डाला तो इसके दो साइड दो और समकोण त्रिभुज बन गए, कुल यहाँ पे 3 समकोण त्रिभुज हैं। तो जो सबसे पहला समकोण त्रिभुज ABC था वो भी एक समकोण त्रिभुज था। अब कुल मिलाकर यहाँ 3 समकोण त्रिभुज हैं। तो जो छोटे समकोण त्रिभुज होते हैं वो बड़े के भी समरूप होते हैं और आपस में ये दोनों जो छोटे त्रिभुज हैं वो आपस में भी समरूप होते हैं। आई बात समझ में? तो इसलिए यहाँ पर हम कह सकते हैं ये आपकी एक थ्योरम है कि जो त्रिभुज आपके ADB हैं वो आपके समरूप हो जाएंगे त्रिभुज BDC। आई बात समझ में? यानी ये वाली त्रिभुज और ये वाली त्रिभुज जो छोटी दो त्रिभुज है ये दोनों आपस में समरूप होंगे। और आप लोगों ने पढ़ा होगा कि यदि दो समरूप त्रिभुज होते हैं तो उनके संगत भुजाएं समान अनुपाती होते हैं। तो संगत भुजाएं से क्या मतलब है कि अगर आप देखोगे, अगर हम त्रिभुज ADB की बात करें तो AD में हम अगर इस भुजा को अगर लेते हैं AD, तो आपके AD बट्टे हो जाएंगे BD। और जब आप त्रिभुज BDC में जाओगे तो यहाँ अगर हम इसकी भुजा लेंगे BD तो हमें लेनी होगी DC। तो इस प्रकार से अगर हम यहाँ वैल्यू पुट कर दें, हमें BD की वैल्यू ज्ञात करनी है। मान लिया कि BD x है तो AD की तो वैल्यू आपकी है 4, तो 4 बट्टे आपके हो गए x, और जो BD है वो x, तो DC की वैल्यू है 5, तो x square की वैल्यू जो हो गई वो आपके हो गए 4 पंचे 20। तो जब आप x 20 root under होगी तो आपके 2 रूट अंडर 5 हो जाएंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे बिल्कुल सही जवाब 2 √5 सेंटीमीटर। आई बात समझ में स्टूडेंट्स? तो बेहद इंपॉर्टेंट यहाँ पर हिसाब था और बहुत अच्छा सॉल्यूशन है, तो इसे ज़रूर समझ गए होंगे आप लोग। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन आपके लिए दिया हुआ स्टूडेंट्स, यदि a plus b plus c बराबर 5 और a b plus b c plus c a बराबर 4, तो a cube plus b cube plus c cube minus 3abc किसके समान होगा? मैं एक बात यहाँ पर स्टूडेंट्स कहना चाहता हूँ आप लोगों को कि अगर इस क्लास को देख रहे हो ना, तो एक बात मेरी ज़रूर ध्यान में रखना कि वैसे बिंदु पर ज़्यादा फोकस करो आप जहाँ पे कि आपको ज़्यादा दिक्कतें आती हैं।
सेट सॉल्यूशन करना है पर वैसे प्रॉब्लम्स को ज़्यादा फोकस करके बनाना है जिसमें कि आपको बराबर समस्याएं होती है, तब आपके क्या होंगे कि अच्छी से तैयारी हो जाएगी। और बिल्कुल एक टारगेट बना लो, एक रणनीति बना लो कि किस प्रकार से तैयारी करनी है, क्योंकि एक बेहतरीन मौका यहाँ पर एसएससी आपको सरकारी और अच्छे एक सेवा में जाने का आपको बहुत अच्छा मौका, अगर ये मौका गवाओगे तो काफ़ी पछताने की नौबत आ जाएगी। तो आइए देखते हैं इसका सोल्यूशन। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स आप लोगों को मैं एक बेहद ही बेहतरीन चीज़ बताने जा रहा हूँ, ज़रूर इस हिसाब के लिए आप लोग ये चीज़ को सीख लेना, बहुत ही काम आने वाला है स्टूडेंट्स। तो सबसे पहले इसमें क्या है स्टूडेंट्स कि आपको यहाँ पर एक स्पेशल मैं फार्मूला बता रहा हूँ जिसे आप लोगों को हमेशा याद रखना है। तो यहाँ पर आपके फार्मूला क्या है स्टूडेंट्स, जैसे कि अगर आपने पढ़ा होगा a plus b plus c की होल क्यूब, इसकी जो फार्मूला होती है स्टूडेंट्स वो आपके हो जाते हैं a cube plus b cube plus c cube, उसके बाद आपके स्टूडेंट्स यहाँ पर हो जाएंगे plus 3 a plus b plus c, फिर आपके ब्रैकेट में हो जाएंगे a b plus b c plus c a, और इसके बाद आपके हो जाएंगे -3 abc। आई बात समझ में स्टूडेंट्स? तो यहाँ पर क्या है, ये आपके लिए बिल्कुल कुछ नया लग रहा होगा, लेकिन अगर आप ये फार्मूला को याद रखोगे तो ये बेहद ही काम आने वाला है। और उम्मीद है कि केवल इस फार्मूले पर आपके आधारित SSC CHSL में एक तो प्रॉब्लम ज़रूर ही आनी ही आनी है, इसलिए इसे ज़रूर आप रट लो या जैसे याद कर लो, इसे आपको याद कर लेना है। तो यहाँ पर देखते हैं जो आपके a plus b plus c की वैल्यू 5 दी गई है, तो यहाँ से हमने 5 का क्यूब लगा दिया, और उसके बाद आपके a cube plus b cube plus c cube की वैल्यू मालूम नहीं है, हम लोग a cube plus c cube plus b cube plus c cube minus 3abc की वैल्यू फाइंड करनी है। तो हम लोग यहाँ पर a cube plus b cube plus c cube और -3abc को एक जगह पर कर लेंगे। अब यहाँ पर देखो आपके लिए क्या है, प्लस 3 ABC की वैल्यू क्या है, a plus b plus c की वैल्यू दी गई है आपको 5 दी गई है, तो 3 गुना यहाँ पर हमने 5 कर लिया, और into a b plus b c plus c a की वैल्यू क्या दी गई है, 4 दी गई है। तो क्लियर है स्टूडेंट्स, अब हमें इस पोर्शन की वैल्यू निकालनी है, तो 5 की क्यूब इधर 125 में हम यहाँ पर माइनस कर लेंगे, 5 चौके 20 या 60, तो आपके यहाँ से हो जाएंगे 65।
यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो गए बिल्कुल ही सही जवाब। आई बात समझ में स्टूडेंट्स? तो बेहद ही इंपॉर्टेंट ये फॉर्मूला है, इसे आप लोगों को याद कर लेना है और ये आपको बहुत ही काम आने वाला है। बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम की ओर। तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर स्टूडेंट्स त्रिकोणमिति का है। तो चूंकि आज हम लोग यहाँ पर सिर्फ एडवांस के ही क्वेश्चन को लेकर आए हैं और बिल्कुल मैं यहाँ पर सॉल्यूशन का वो तरीका बता रहा हूँ जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बिल्कुल आसानी से आप प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे। तो आइए स्टूडेंट्स यहाँ पर देखते हैं अब 2 sine square theta plus 3 sine theta minus 2 equal to 0। तो ऐसे प्रॉब्लम्स को क्या करना है स्टूडेंट्स, आपको सॉल्यूशन करोगे तो बहुत ज़्यादा समय आपका वेस्टेज होगा। आप यहाँ पर क्या करोगे, थीटा की वैल्यू रख लो। आप दिमाग लगाओ कि 90 की वैल्यू साइन में आपके 1 होती है, 1 रखने से तो 0 नहीं होगा। अगर हम यहाँ पर 45 रखेंगे तो रूट की बात आती है, हम 30 डिग्री को ट्राई करते हैं। तो अगर मानकर चलो यहाँ पर students 2 sine square theta plus 3 sine theta minus 2 equal to 0, वो कैसे होगा? तो अगर हम यहाँ पर देखें 2, अगर मानकर चलो स्टूडेंट्स हमने यहाँ पर साइन 30 डिग्री मान ली, तो साइन 30 डिग्री की वैल्यू क्या हो जाती है 1/2, तो ये आपके 1/2 की स्क्वायर हो गई, प्लस फिर आपके 3 साइन थीटा है यानी sine 30 degree 1/2 and minus 2। अब आपको यहाँ पे इक्वल टू 0 लाना है, देखना है किस वैल्यू पर 0 डिग्री आ रही है। तो यहाँ से अगर हम लोग देखेंगे तो 2 गुना आपके 1/2 की स्क्वायर 4 हो गई, प्लस आपके 3/2 हो गए और माइनस यहाँ पर 2 हो गए। तो यहाँ से आपने 2 दूनी 4 कटा दी। तो अब यहाँ पर आप देखिए 3 1 4/2 और यहाँ माइनस 2, तो ये 2 दूनी 4, तो 2 माइनस 2 इक्वल टू क्या हो गया 0। इसलिए स्टूडेंट्स यहाँ पर हमने थीटा की वैल्यू क्या रखी, 30 डिग्री रखी, तो इसका मतलब यहाँ पे थीटा की वैल्यू 30 डिग्री होगी। इजी वे में हमने इसे फाइंड कर लिया। तो ऐसे प्रॉब्लम्स को आप लोगों को थीटा की एक वैल्यू पुट करके ही निकालनी है। आप चाहे सभी वैल्यू को भी पुट कर लोगे तो सॉल्यूशन से फिर भी कम ही समय में ये काम आपका हो जाएगा। बढ़ते नेक्स्ट प्रॉब्लम की ओर। अब अगला प्रॉब्लम यहाँ पर स्टूडेंट 5 सेमी किनारे वाले 4 घन सभी को एक दूसरे से छोरों से जुड़े हैं, तो परिणामी घनाभ यानी सभी जुड़ने के बाद तो घनाभ बन जाएगा, तो उस घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल आपको फाइंड करनी है। तो आइए स्टूडेंट्स यहाँ पर यदि प्यारा सवाल है यहाँ पर, और चलिए इसे बेहतरीन तरीके से मैं सॉल्व करूँगा। सबसे पहले 4 घन को सटाकर एक बड़ा घनाभ तैयार करते हैं। तो यहाँ स्टूडेंट्स एक घनाभ मैंने बना दिया। अब यहाँ पर इस घनाभ से सटाकर हमें इस तरह से 4 घन, हमें यहाँ पर 4 घन बनाने हैं।
तो यहाँ पे हमने स्टूडेंट्स 4 घन को इस तरह से बना दिए। अब देखिए एक घन की जो भुजा है वो आपके दी गई है 5 सेमी। तो अब यहाँ स्टूडेंट्स जो प्रत्येक घन की भुजा है वो कितनी है, वो 5 सेमी करके है। तो ये सभी 5 सेमी 5 सेमी 5 सेमी। तो हमने इसमें 4 घन को जो सटा दिया तो इस घन की केवल लंबाई बढ़कर 5 से हो गई 4 घन मिलकर इसे बना दिए 20 सेंटीमीटर। लेकिन अगर बात की जाए ऊंचाई तो वो तो 5 सेमी ही रह जाएगी और चौड़ाई भी आपके 5 सेमी ही रह जाएगी, क्योंकि चौड़ाई और ऊंचाई पे तो फर्क नहीं पड़ेगा। तो अब इस प्रकार से स्टूडेंट्स अगर हम यहाँ पर इस घनाभ की अगर संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल निकालेंगे तो संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल का फॉर्मूला आप लोग जानते हो, वो होती है 2LB plus BH plus LH। तो यहाँ से अगर हम लंबाई की बात करें तो लंबाई 20 और चौड़ाई 5, तो 20 पंचे 100। फिर अगर चौड़ाई की बात करें 5 और ऊंचाई भी 5 तो 25, लंबाई 20 ऊंचाई 5 100। तो यहाँ से अगर हम देखेंगे तो आपके जो टोटली हो गए वो हो गए 100 225, तो 2 गुना 225 तो बराबर कितने हो जाएंगे 450 सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर ए हो गए बिल्कुल ही सही जवाब। स्टूडेंट्स उम्मीद है कि समझ पाएंगे आप लोग। जब भी हम 4 घन को आपस में सटाएंगे तो केवल लंबाई ही 4 गुनी होगी, उसकी ऊंचाई और चौड़ाई में कोई परिवर्तन नहीं होगा। और उसके बाद इस लंबाई को लेकर हम लोग घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल फाइंड कर लेंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर स्टूडेंट्स। तो यहाँ पर एक सवाल आपके, चूँकि ये तो एडवांस मैथ नहीं है लेकिन स्टूडेंट्स यहाँ पर हिसाब में दम था इसलिए मैंने इस हिसाब को यहाँ पर शामिल किया है। तो आप यहाँ देख रहे हैं कि ए, बी और सी अकेले किसी कार्य को 9 दिन, 12 दिन, 18 दिन में पूरा कर सकते हैं। उन सभी ने मिलकर काम शुरू किया, लेकिन 3 दिन के बाद ए ने कार्य छोड़ दिया, तो शेष कार्य कितने दिनों में पूर्ण हुआ? तो आइए स्टूडेंट्स बहुत ही इसे मैं आसान शब्द में इसे मैं बता देता हूँ। तो अगर यहाँ पर देखा जाए तो ए अकेले कितने दिन में कर रहा है, ए अकेले 9 दिन में कर रहा है। अकेले बी कितने दिन में कर रहा है, 12 दिन में कर रहा है। अकेले सी कितने दिनों में कर रहा है, 18 दिन में कर रहा है। तो अगर हम यहाँ पर एक इसकी एलसीएम फाइंड कर ले 9, 12, 18, तो आपके यहाँ पर एलसीएम हो जाएंगे 36, यानी 36 अगर काम है तो ए डेली 4 काम करेगा, बी डेली 3 काम करेगा और सी डेली 2 काम करेगा। तो यहाँ से देखा जाए तो 4 3 7 2 9 काम, तीनों अगर मिलकर काम करेंगे तो ए बी सी तीनों मिलकर 9 काम प्रतिदिन करेंगे। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि सभी ने मिलकर काम शुरू किया, 3 दिन के बाद ए ने काम छोड़ा, तो 3 दिन तक तो यहाँ पर तीनों ने काम किया, यानी जो 3 गुना ए बी सी होगा तो ये लोगों ने मिलकर 27 काम तो कर दिया। अब इस 36 में से 27 काम होने के बाद अब बच गए आपके टोटली 9 काम। अब इस 9 काम को ए तो चला गया, अब 9 काम को कौन करेगा, बी और सी मिलकर करेगा। तो बी और सी मिलकर जब करेगा तो बी और सी मिलकर एक दिन में कितने काम करते हैं, 5 काम करते हैं। तो बी और सी मिलकर 9 काम को 9/5 दिन में कर देंगे, तो 9/5 यानी ऑप्शन नंबर सी हो गए बिल्कुल ही सही जवाब। आई बात समझ में स्टूडेंट्स कि दो ये आपके जो शेष कार्य कितने दिन में समाप्त होंगे, 9/5 दिन में समाप्त हो गए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब यहाँ पर एक सवाल आपके बीच है, यदि त्रिभुज ABC में BC पर बिंदु D इस प्रकार स्थित है, तो सबसे पहले एक त्रिभुज का हम लोग यहाँ पर एक डायग्राम तैयार कर लेते हैं स्टूडेंट्स। चलो हमने यहाँ पर एक त्रिभुज इस प्रकार से बना लिया। अब यहाँ पर आपसे कहा जा रहा है कि त्रिभुज ABC में BC पर एक बिंदु D है, इस प्रकार है कि BD अनुपात BC 2:5 होता है। यानी अगर ये त्रिभुज है A B और C, तो यहाँ पे एक बिंदु आपके यहाँ D दिया हुआ इस प्रकार कि BD, अगर BD 2 है तो ये जो पूरा BC है वो BC 5 है। इसका मतलब यहाँ से जो DC है वो आपके केवल हो जाएंगे 3, यानी 3 हो जाएंगे। तो कहने का मतलब कि अगर हम बात करेंगे BD अनुपात DC तो वो हो जाएगी 2 अनुपात यहाँ पर 3। अब यहाँ से स्टूडेंट्स अगर हम इसको यहाँ इस तरह से इसे मिला लेते हैं तो यहाँ पर क्षेत्रफल जो है आपको दी गई है, यानी कि तो त्रिभुज क्षेत्रफल ABD अनुपात क्षेत्रफल ADC का अनुपात आपको निकालना है। तो यहाँ से अगर हम देखेंगे जो त्रिभुज ABD, अगर मान के चलो ये लंब होगी तो जो आपके ABD है, ABD का क्षेत्रफल आप क्या लिखोगे, 1/2, इसके आधार को हम लोग BD मान लेंगे और जो ऊंचाई होगी वो आपकी हो जाएगी AD।
और इसी प्रकार से अनुपात कर लेंगे हम लोग। तो जब हम लोग उस तरफ जाएंगे तो अगर हम यहाँ पर 1/2 इसके आधार को अगर हम DC मान लेंगे तो ऊंचाई क्या हो जाएगी, ऊंचाई तो AD रहेगी, तो AD AD आपके कट जाएंगे, 2 2 कट जाएंगे, और BD अनुपात DC कितनी स्टूडेंट्स, 2:3 है, यानी कि जो क्षेत्रफल का भी अनुपात होगा वो क्या रह जाएगा स्टूडेंट्स यहाँ पर, वो भी आपके 2:3 ही रह जाएंगे। आई बात समझ में स्टूडेंट्स? तो बहुत ही प्यारा हिसाब था यहाँ पर, ज़रूर है, उम्मीद है कि आप लोग इसको समझ पाए होंगे। तो BD अनुपात DC का जो अनुपात होगा वही इस दोनों पार्ट के क्षेत्रफल का भी अनुपात सेम होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब अगला क्वेश्चन जो आपके हैं कि एक वृत्त में AD और BC जीवाएं वृत्त के बाहर बिंदु E पर मिलती हैं। तो आइए यहाँ पर स्टूडेंट सबसे पहले तो सवाल स्टूडेंट्स, एक वृत्त में AD और BC जीवाएं वृत्त के बाहर बिंदु E पर मिलती हैं। यदि कोण BAE बराबर 76 डिग्री और ADC बराबर 102 डिग्री तो कोण AEC किसके समान होगी। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर हमें एक वृत्त की ज़रूरत है, तो हम लोग सबसे पहले एक यहाँ पर वृत्त बना लेते हैं। तो ये हमने वृत्त बना लिया स्टूडेंट्स। अब यहाँ पर क्या है कि इसकी एक जीवा है AD और एक जीवा है BC, जो आपके वृत्त के बाहर मिल रही है। तो यहाँ से हमने एक आपके जीवा को बना दिया AD और एक जीवा हमने बना दिया BC। ये दोनों कहाँ पर जाकर मिल रहे हैं, E पर मिल रहे हैं। तो जो आपके यहाँ पर BAE है वो 76 डिग्री दी गई है, BA यानी ये कोण आपके 76 डिग्री दी गई है, और ADC 102 degree है। ADC आपके यहाँ से इसे हम लोग यहाँ मिला लेंगे इस प्रकार से। तो ये जो कोण आपके ADC है वो आपके 102 102 डिग्री है। अब आपसे कहा जा रहा है कि AEC यानी ये जो कोण है आपको ये फाइंड करनी है। तो चाहे आपको हम कहें AEC या हम कहें DEC equal to what, दोनों कोण सेम हो जाएंगे। तो यहाँ से स्टूडेंट्स अब देखना है कि हम इसे कैसे फाइंड कर सकते हैं। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स एक बात तो आपको याद रखनी है कि जब भी अगर हम किसी चक्र, मानकर चलो यहाँ ABCD तो एक चक्रीय चतुर्भुज आपके बन गए, तो ABCD चक्रीय चतुर्भुज के अगर भुजा को हम बाहर अगर करते हैं, बढ़ाते हैं, तो यहाँ एक कोण बनता है, तो ये जो कोण बन रहा है आपके DCE, इस कोण को गौर करना है स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो DCE बन रहा है ये कोण आपके जो आपके सामने के कोण A हैं 76 डिग्री, तो ये भी आपके 76 डिग्री ही होंगे। आई बात समझ स्टूडेंट्स, ये आपके थ्योरम है, आपको यहाँ पर इसे याद रखना है कि जो आपके BAE 76 degree है तो आपके जो DCE होंगे वो भी 76 डिग्री ही होंगे। और आप दूसरी चीज़ यहाँ पर जानते हो कि एक रेखा पर जो दोनों कोणों का योगफल होता है वो तो 180 डिग्री होता है। तो इस प्रकार से जो ये कोण आपके यहाँ पर हैं वो कितने डिग्री हो जाएंगे, तो आप यहाँ पर श्योरली कहोगे कि ये आपके हो जाएंगे 78 डिग्री हो जाएंगे। आई बात समझ में स्टूडेंट्स, 78 डिग्री क्यों हुई, क्योंकि आपके जो आपके एक रेखा पर, सरल रेखा पर जो कोण होता है वो 180 डिग्री होता है। तो जब आपके ये 78 डिग्री और आपके 76 डिग्री, तो दोनों मिलकर अब हमें ये कोण ज्ञात करना है। तो इस त्रिभुज DCE त्रिभुज का अगर बात करें, हम त्रिभुज DCE की बात करें तो तीनों कोण मिलकर 180 डिग्री होंगे। तो दो कोण मिलकर यहाँ पर आपके 140 और आपके 14 154 डिग्री हो रहे हैं, 154 डिग्री हो रहे हैं। तो आपके जो कोण AEC होंगे वो 180 में 154 को हम माइनस कर लेंगे, तो यहाँ से आपके हो जाएंगे 26 डिग्री। तो 26 डिग्री ऑप्शन नंबर सी हो गया बिल्कुल ही सही जवाब। तो आई बात समझ स्टूडेंट्स, बेहद ही प्यारा सवाल था, अगर आप लोग इसे समझ पाए होंगे तो बहुत मज़ा आया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर 2 है √8 माइनस √7 और उसके बाद आपको a बराबर 1/b दी गई है। तो a बराबर 1/b जब भी होगी तो b बराबर भी आपके 1/a हो जाएंगे। और इस तरह से आप ये भी कह सकते हो कि a b equal to आपके 1 हो जाएंगे। तो हम जब यहाँ पर b की वैल्यू फाइंड करेंगे तो b बराबर 1/a, तो a की वैल्यू तो आपके √8 माइनस √7 है। और जब भी इस तरह की कोई हो तो उसकी डिफरेंस अगर 1 होती है तो परिमेयकरण करने के बाद सिर्फ इसके चिन्ह यहाँ पर वो बदल जाते हैं, तो √8 प्लस ये हो जाएंगे √7। आई बात समझ में। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इस इतने की वैल्यू फाइंड करनी है, तो a square plus b square minus 3ab है, तो हम इसे लिख सकते हैं a minus B की होल स्क्वायर। तो इसमें 2ab आपके चले गए तो माइनस में 1ab आपके यहाँ पे बच जाते हैं। और नीचे अगर इसी प्रकार से करें तो a plus B का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, पर यहाँ पर एक ab extra लेना पड़ा तो यहाँ भी आपको माइनस ab करनी हो जाएगी। तो अगर यहाँ से देखें a minus B, तो a तो आपके हैं √8 माइनस √7 और b आपके हैं √8 प्लस √7। तो अगर हम a minus B करेंगे स्टूडेंट्स तो यहाँ पर आपके हो जाएंगे a minus B करने से आपके हो जाएंगे माइनस 2 √7 का स्क्वायर और यहाँ से ए बी की वैल्यू क्या हो रही है, 1 हो रही है। और अगर ए प्लस बी हम लोग करेंगे तो ये आपके हो जाएंगे 2 रूट अंदर 8 की होल स्क्वायर और माइनस 1। अब यहाँ से अगर लोग देखें तो √7 की स्क्वायर 7, तो 7 चौके 28, तो 28 माइनस 1 आपके हो जाएंगे यहाँ पर 27। और नीचे अगर हम लोग बात करें √8 की स्क्वायर 8, तो 2 के स्क्वायर 4 चौक 32 माइनस 1 तो 31, यानी 27/31 ऑप्शन नंबर सी हो गए बिल्कुल ही यहाँ पर सही जवाब। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर जो अगला प्रॉब्लम है ये आपके हैं एक त्रिकोणमिति का प्रॉब्लम है, आप लोग यहाँ पर देख रहे हो। तो यहाँ भी आपके ये सवाल बहुत ही अच्छी सवाल है। अब यहाँ पर स्टूडेंट्स अगर हम लोग देखेंगे तो साइन स्क्वायर 36 डिग्री की तो वैल्यू नहीं होती है, तो यहाँ पर आप साइन स्क्वायर 44 डिग्री देख रहे हो। तो अगर हम इसमें से साइन स्क्वायर 36 और साइन स्क्वायर 54 में से किसी एक को चेंज कर लेंगे तो ये आपके साइन स्क्वायर 36 डिग्री हैं और प्लस जो आपके साइन स्क्वायर 54 डिग्री हैं उसे अगर हम लोग 90 में घटा दें तो वो आपके कॉस स्क्वायर 36 डिग्री हो जाएगी। ये दोनों की वैल्यू मिलकर यहाँ पर 1 हो जाएगी, sine square theta plus cos square theta equal to 1। तो यही आपके हो गए 1 प्लस टेन स्क्वायर 60 डिग्री, तो टेन 60 डिग्री की वैल्यू आपकी √3 हो गई, तो √3 की स्क्वायर और सेक 30 डिग्री, तो कॉस 30 डिग्री की जो वैल्यू होती है स्टूडेंट्स वो होती है √3/2, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी 2/√3 की होल स्क्वायर। तो यहाँ से आपके 1 प्लस 3 प्लस 4/3, तो आपके टोटली हो जाएंगे यहाँ पर 4 और 4/3 चौके 12, 4 16 बट्टे यहाँ पर हो जाएंगे 3। तो ऑप्शन नंबर डी हो गए बिल्कुल ही सही जवाब। तो welcome back students, अब यहाँ पर आपका टोटल ये जो प्रॉब्लम था आज मैंने यहाँ पर ख़त्म कर दिया। तो ये अब आपका यहाँ पर स्टूडेंट्स आप देख रहे हैं ये है आपका अपना channel Vidya Vihar competition classes. YouTube के इतिहास में ये आपके चैनल बिल्कुल नया है, लेकिन यहाँ पर मैं आप लोगों को बहुत कुछ दे सकता हूँ। स्टूडेंट्स अगर मुझ पर थोड़ा सा विश्वास करोगे तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर देना ताकि नोटिस आपके पास सबसे पहले चले जाए और सारे क्लास को आप देख सको। और उम्मीद है स्टूडेंट्स कि मेरे क्लास से आपको बहुत सारी जो नए मेथड्स की जानकारी मिलेगी और इसके साथ ही आप हिसाब को एडवांस मैथ के हिसाब को अच्छे तरीके से बना पाओगे। इन्हीं शब्दों के साथ आज के क्लास को यहाँ मैं समाप्त करता हूँ। स्टूडेंट्स मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ एक नए क्लास में, तब तक के लिए आप लोगों को best of luck, good bye.